ओक लेट इस्टार्ट गुड़ मॉर्ण एब्रिवन जितने बच्चे हमसे जुड़ चुके हैं उन सब का स्वागत है आपके अपने इस लाइब क्लास में और मैं हूं अवदेश कुमार मिश्रा फार अवदेश मिश्रा क्लास एंड आज यू नो आई टीच बाइलोजी लुड़ चेमिस्ट्री बोट फार 9th 10th 11th and 12th so student our today's topic is laws of chemical combination to let's start study what are laws of chemical combination as you know chemistry is the study of atoms and molecules तो आज का जो टॉपिक है रुच्चों वो कुल मिलाके हम बात करेंगे कि elements से compound कैसे बनते हैं और जब elements से compound बनते हैं तो किन principles पर किन नियमा नुसार बनते हैं यही आज आपको हम पढ़ाएंगे अब देखें मैंने सब सबसे पहले आपको chemistry की अपनी सबसे पहली वीडियो में matters के बारे में क्यों पढ़ाया था उसका कि सबसे पहले आप यही देख लें कि बिना matters के आप chemistry पढ़ना ही सकते मैंटर्स किस से बने हैं यह पढ़ना है तो आपने देखा कि matters कि दो तरह के हैं प्योर और मिक्शर हम अगे अगे तो बच्चों आप सब एलिमेंट्स के बारे में जानते हैं एलिमेंट्स क्या है प्योर सुस्टेंस प्योर मैटर है जो सिफ एक ही टाइप के atom से मिलकर बना है आप यूं कह सकते हैं कि सिंपलर सबस्टेंस है यानि इस से सिंपल कोई सबस्टेंस नहीं हो सकता है इसको हम चाहें कोई भी फीजिकल या केमिकल मेथड लगा ले और अगर हम चाहें इसको और सिंपल में कंवर्ड कर दें तो नहीं कि पास्बल है हाँ लेकिन एलिमेंट से मिल करके क्या बनता है कंपाउंड बनता है कि एलिमेंट से बन रहा है कंपाउंड अब यहां पर यह जो आज का टॉपिक है लाज आफ केमिकल कंबिनेशन यानि रसाइनिक संयों के नियम इसमें आप यहीं पढ़ेंगे यह वहीं नियम हैं जो बताते हैं कि एलिमेंट से कितने एटम दूसरे एटम से यानि दूसरे एलिमेंट के एटम से तो basically what is the meaning of this laws laws as you know the rules by which any work is done and chemical any chemical chemical means study of atoms and molecules combination combination means two atoms of two or more elements combined together and from compound तो in this way here the laws of chemical combination explains are so the way how the elements combine and form compound यहां पर आपको सिर्फ यही देखना है अब समझ लें एलिमेंट से मिलकर के compound बनना है दो एलिमेंट है माल लेते हैं दो एलिमेंट हम ले लें carbon and oxygen यह मिलकर के compound का formation कर रहे हैं तो आप देखना यह है कि कैसे जुडेंगे यह कितने होंगे तो आप जानते हैं कि carbon and oxygen combine and form carbon dioxide and also carbon monoxide though what are the relations between these two elements you have to study in the laws of chemical combination so let us start first laugh chemical combination so students you have to study five laws in the ticket in this section five laws are there and first one is law of conservation of mass the first love is love conservation of mass because so many Hindi medium students are also studying in this section so we have to explain it in Hindi also so law of chemical law of conservation of mass is also known as there have been on some natural car near so first of all is study the meaning of this law law any rules and regulation ticket with the help of this any work is done so here this law is about chemical competition combination so in this regard conservation of mass conservation means protection of mass any mass is protected the same way in Hindi also Hindi maybe it's coming up where he had the demand so much of any conservation of mass mass go conserve करना है मास का मतलब है मैटर से जिसको हम पदार्द कहते हैं यह लोग कहता है कि मैटर इसको हम ना तो क्रिएट कर सकते हैं और ना ही इस्ट्रॉइ कर सकते हैं यह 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 नियम यह कहता है अच्छा इस नियम को दिया किसने था यह भी जालने इस लाग वास गिवन बाई ले वाजियर अन्सो नोन एस फादर आफ के विस्ट्री तो एकॉर्डिंग टू दिस लाग इन्हों ने बताया कि मैटर या जो पदार्थ है उसको हम ना तू बना सकते हैं और ना ही मिटा सकते हैं हैं फिर कर क्या सकते हैं कुछ नी कर सकते हैं एक फाड से दूसरे साफोर में हम उसको कमर्ण कर सकते हैं जैसे अर्ज paso हम ले लें टॉम आία डारिप हैं यह क्या मे कैन्स कर दें इस प्रमांद से हटा देंखतर्थ हैं तो अ impossible यह संभू ही नहीं है कि हम इस carbon item को एकदम से मिटा दे नस्ड heちょ नहीं या अगर हम दूसरी तरफ चाहें कि हम्तार करना लिए यह नहीं पर्याप पर ले ना वम carbon atom बना सकते हैं और नाहीं हम उसके मिटा सकते हैं न कर किया सकते हैं carbon है इसको हम hydrogen के साथ pre-pun तो methane बन जाएगा, methane बन जाएगा, प्रॉपेन बन जाएगा यारी सारे hydrocarbon साफ hydrogen और carbon से बना सकते हैं इसको हम अगर oxygen के साथ जोड़ दें तो carbon dioxide बन जाएगा, carbon monoxide बन जाएगा इसी तरह से और भी बहुत सारे element हैं जिसके साथ ये जड़ता है और जुन करके different fromdagamda बनाता है लेकिन अगर हम चाहें किसी मेथेन का सारा कार्बन मिटा दे तो यह पास्बिल नहीं है तो लाफ कंजर्वेशन आफ मास इज इस्टेटेट दैट कि इन एनी केमिकल और फिजिकल रियक्शन और यू कैंसे दूरिंग एनी फिजिकल और केमिकल रियक्शन दा टोटल मास आफ सिस्टम बिफोर एंड आफ्टर रियक्शन इज कांस्टंट ठीक है टोटल मास किसी सिस्टम का वो हमेशा क्या होगा कांस्टंट होगा अब इसको देखें क्या कह सकते हैं इन एंडी फिजिकल और इसकी किर ऑबडते लियक्शन इसक्ष्टिक डियक्शन र इस्ट्स्थर्ण तोटल'm मॉस ओ कि सिस्टम कि विफोर कि एंड कि आफ्टर कि रियक्शन कि रिमीन कांस्टेंट या से ठीक कांस्टेंट भी हम कर सकते हैं और से भी कर सकते हैं को फारे जांपल कि इस टू एलिमेंट्स और सुस्टेंट्स कमटर इच अदर एंड फॉरम कुझे फॉर यह कहाँ इनको काते हैं रियक्टेंट्स यह है प्रोड़ेक्ट्ट्स तो अग्रप्सका में ले कि फिस्क्राइटिंग का मैनल्य या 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 जा या वन ड्रम ए ग्रम इस ठीकल्श में ग्रम it is C । ग्रम औ ग्रम. So, according to this law, mass of reactants is equal to mass of products. Mass of reactants is the sum of mass of A and B and mass of product means sum of mass of C and D must be same. Here you can see mass of A is A gram, mass of B is small b gram must be equal to mass of C that is C gram and mass of D that is D gram. So, here according to this you can say that this law says during the chemical reaction, mass of substances remain unchanged. Here we have two reactants participate, two product. Reaction's first, if we have this reactant mass and reaction after this product, we measure then we will get two times reaction after this reaction, which we have seen here, which we have seen here, that what we have seen here, that what we have seen here, this is the same. This is the scientist, the adult, who has an experiment, implemented, okay? This character you님이 sent it to the product. Okay? This character you have wrote this account. This character you have createdthere is a document दीदी आगे बलते हैं लेवाजियर के इस लॉक के सपोर्ट में एक सिंटिस्ट थे लेंड आल्ट इन्हों ने एक एक्सप्रिमेंट किया उस एक्सप्रिमेंट में क्या क्या इन्होंने शिल्वर नाइट्रेट लिया और इसका रियक्शन कराया पोटैसियम आयोडायट से रेक्टेंट बनेंगे शिल्वर आवड़ाइट एंड पोटाइसियम नाइट्रेट क्या किया इलोने ही तुक आ ग्लास बेसिल इन दिस सेब हिप फिल्ड सिल्वर नाइट्रेट हियर और इसमें इन्होंने बर दिया पोटैसियम आयोड़ाइड फिर इसको ऐसे सीर कर दिया अब इसको हम रिवर्स कर दें उल्टा कर दिया उन्होंने तो ये दोनों केमिकल आपस में मिले रिएक्शन हुए अब रिएक्शन से पहले इसका मास उन्होंने ले लिया था यह है फिफोर रिएक्शन फिर रिएक्शन करवाया और रिएक्शन करवाने के बाद इसमें मिक्शर मिलेगा सिल्वर आयोडाइड और पोटैसियम नाइट्रीट का और यह है आपका आफ्टर रिएक्शन इन्होंने बड़ी साउधानी से दोनों का मास लिया और देखा कि इन बोट केसिस मास रिमेन अंचेंज़ तो इस तरह से इन्होंने लेवासियर का जो यह लाथा लाफ कंजर्विशन आफ मास उसको प्रूब किया अब इस पर कई सारे नेमेरिकल्स भी वनते हैं बच्छे और वो नेमेरिकल्स भी आपको करवाएंगे आप देखें ये law कहां पर fail हो जा रहा है ये law ऐसी जगा फेल हो जा रहा है जहां पर reaction के दोरान बहुत सारी energy या तो evolve होती है या consume होती है तो वहां पर ये law of conservation of mass fail हो जाता है इसके लिए क्या था कि पहले conservation law of conservation of energy और law of conservation of mass को अलग-अलग माना जाता था लेकिन Einstein के discovery के बाद दोनों को same कर दिया लिया अब मान लिजे इस law को कहना है तो आप यह कह सकते हैं कि in any physical or chemical reaction the total mass and energy of system before and after reaction remain constant तो अब modern is में आप इस law में थोड़ा सलसल सुधन कर सकते हैं क्योंकि ऐसी reactions जहां पर बहुत सारी amount में energy release होती है यह energy consume होती है वहां पर यह नियम तोलब सा फिल हो जाता है ठीक है और उसके लिए क्या था Einstein ने एक equation दिया था इसक्वल टू डिल्टा एम सी स्क्वायर यहां पर क्या था किया था एफार एनर्जी इवाल्ड जो एनर्जी निकल रही है एम इस दा मास डिफेक्ट जो मास में कमी आ रही है और सी इस दा यह है वेलोसिटी आफ लाइट अब ऐसी रियक्शन जहां पर बहुत सारे अमांट में एनर्जी रिलीज हो रही है या consume हो रही है वहाँ पर क्या होता है कि अगर एनर्जी रिलीज होगी तो एनर्जी कहां से आ रही है अगर किसी chemical reaction में मालो nuclear reactions है तो nuclear fusion है इसमें बहुत सारी एनर्जी रिलीज हो रही है निकल रही है तो एनर्जी आती कहां से है इसका जबाब Einstein ने दिया कि वो एनर्जी जो है mass defect से आती है क्योंकि जब ऐसे reactions होते हैं तो system का जो total mass है वो reduce हो जाता है और वो reduction क्या होता है energy में convert हो जाता है इसी तरह से अगर energy energy consume हो रही है तो mass थोड़ा सा बढ़ जाता है यानि mass and energy both are invert inter convertible with each other mass और energy को हम एक दूसरे में convert कर सकते हैं तो इस तरह से बच्चों आपने देखा कि law of conservation up mass कुछ नहीं है बस इसमें क्या करना है कि यह बताता है कि mass को हम ना मिटा सकते हैं धर मतलब है दरिभ़े मान और mass किसक करा होता है किसी matter का तो आप कह सकते हैं कि हम matter को ना बना सकते हैं ना मिटा सकते हैं अब मास्क या मैटर किस से बना होता है एटम से बने होते हैं मालिक्यूल से बने होते हैं तो यह नियम उस पर भी लागू होता है कि एटम को ना हम बना सकते हैं ना मिटा सकते हैं और इस बात को डॉल्टन अपने थियरी में भी बताया था कि एटम को ना हम बना सकते हैं ना मिटा सकते हैं तो दोनों मिला करके- यहाँ पर हम कह सकते हैं अब इस लॉप में आप देखें कि लेव द्वीर का भी का कट् 담 का भी थोड़ी बहुत बात इसमें आ रही है और इसके अलावा आप देखें जो लेड़ांट हैं उन्होंने भी अपना योगदान दिया तो इस तरह से सम मिला करके लाफ कंजर्विशन आप मास इसमें कहा गया कि अगर इसमें यह भी हम कह सकते हैं कि दो एलिमेंट मिल करके अगर कंपॉंट बना रहे हैं तो दो इलिमेंट का जो मास होगा वही कंपॉंट का होगा और आज हम इसको देख भी सकते हैं कार्बन को जब हम जलाते हैं यह जलाते हैं ऑक्सीजन के साफ करके यह बना लेता है carbon dioxide अब यहां से हम देखें atomic mass of carbon is 12 while oxygen is 16 and two atom are there so it is 32 to 12 and 32 is equal to 44 यहां पर भी आप देखें mass molecular mass of carbon dioxide is 44 तो in this way we can prove love conservation of mass and now student next law is तो बच्चों इस समझ में आ गया अब हम चलते हैं दूसरे लापर जो बताता है ला आप definite proportion law of definite proportion अब देखें इसमें क्या है this law was given by जोसेफ प्राउस जोसेफ प्राउस इन्हों ने क्या किया क्यूप्रिक कार्बोनेट की स्टडीट या इस्टडीट दा कंपोजीशन आफ क्यूप्रिक कार्बोनेट वन नेचरली आख करी एक नेचरल क्यूप्रिक का कंपोजीशन की स्टडीट या और एक सिंथेटिक का भी किया इस्टडी बोच एक यूप्रिक का दोन आ प्र नेचरल nंत and synthetic and he found in both cases the percentage of copper carbon and oxygen remain same in both type of cupric carbonate मतलब कि इन्हों ने क्यूपरिक कार्बोनेट कि दोनों केसेस में कापर का कार्बन का और आक्सीजन का जो परसेंटेज है वो सेम है इसी तरह से फिर इस्तरी किया गया कि कार्बन डैक्साइड कई तरह से जैसे कार्बन के कंबस्शन कार्बन का क्बस्शन कराये गया उससे जो कार्बन डैक्साइड मिला को दूए पूए है कि कार्बन के कंबर्सन से कारभन राइकसाइड मिला कारब केलसियम कारबोनेट को गरम किया गया और उससे जो कारबन राइकसाइड मिला सोडियम कार्बोनेट को गरम किया गया उससे कार्वन डाइक्साइड मिला इन सब के जो कार्बन और आक्सीजन है इसमें फाइनली कार्बन और आक्सीजन का परसेंटेज निकाला गया तो सब में सेम मिला तो इस तरह से यह प्रूब हो गया कि किसी भी कंपाउंड में उसकी जो एलिमेंट्स हैं उनका परसेंटेज बाइ मास वो डेफिनिट होता है तो इन दिस वे यू कैंसे इस लाग इस्टेट्स डैट इन एनी कंपाउंड तो सब्सक्राइब कर दो इस यह जो इस दो रिमेंट्स in a compound take it the proportion of elements are always definite किसी भी compound में जो elements उसके elements है उनका proportion हमेशा constant होता है और इसके लिए आपने एक्जामपल देखा कि जोसे प्राउस ने तो कैल्सियम कार्बोनेट का किया था उन्होंने एक सिंथेटिक और नेचुरल फार्म का लिया उसको स्टेटिक किया और फाइनली उनको मिला कि कापर कार्बन और आक्सीजन का जो परसेंटेज है वह दोनों टाइप के क्यों प्रिकार्बोनेट में सेम है और दूसरे एक्जामपल कार्बन डाक्साइट का लिया गया जो कार्बन डाक्साइट डिफ्रेंट सोर्से से कार्बन डाक्साइट को अप्टेंड किया गया फिर उसमें कार्बन और आक्सीजन का परसेंटेज निकाला गया जो हर बार सेम था राइट अब इसके बाद चलते हैं थर्ड लाओ थर्ड लाओ इस लाओ अब यहाँ पर देखें लाओ अब डेफिनिट प्रपोर्शन था वो एक कंपाउंड के लिए था अब क्या है लाओ अफ मल्टिपल प्रपोर्शन यह भी कंपाउंड के फार्मिशन के लिए है लेकिन यहाँ पर टर्म कर्डिशन थोड़ी सी डिफरेंट है कैसे हैं इसको आप कहें लाओ अफ मल्टिपल लाओ अफ मल्टिपल प्रपोर्शन पहले इसका मीनिंग समझ लें कि लाओ अफ मल्टिपल प्रपोर्शन अखिर कह क्या रहा है तो सबसे पहले आप देखे लाओ अफ मल्टिपल प्रपोर्शन मल्टिपल क्या होता है मल्टिपल आप पढ़े होंगे मल्टिपल और फैक्टर्स के बारे में ठीक है मल्टिपल यानि किसी नंबर को हम मल्टिपलाई करे वन से टू से थ्री से जो number मिले उसको कहा जाता है multiple तो law of multiple proportion यह कहता है कि if two elements if two elements form two are more compounds ठीक है अगर दो element दो या उससे ज़्यादा compound का formation करते है तो क्या होगा a element हाई तो डसका है बैंने एकड़ी करhertz baik-गेर के सुझिए ओक्या's Sat है अधर आकाह दो खब्यादा algist है ड्यादा सिए जीवाद और धीया यह arrests below है अधरे जीए हैं एध्याद को अवर्याद heartbeat मासेस आफ वन एलिमेंट यहां पर आप इसमें डिफरेंट लिख लें डिफरेंट मासेस आफ वन एलिमेंट कम्बाइन विद फिक्स्ट मास मासेस बाता है लिफरेंट रैडट र दापस्ट्ड घ्रिस लिईशस?". तो यह थे कि अगर दो एलिमेंट मिल करके दो या उससे ज़्यादा कमपॉंड बनाते हैं तो उसमें एक इलिमेंट जिसके डिफरेंट मासेस दूसरे एलिमेंट के फिक्स मास से कमबाइन हो रहे हैं तो यह जो पहले इलिमेंट का डिफरेंट मासेस से इनका एक सिंपल रेशियो होगा इसको आप एक एक जांपल से समझें कि जैसे आप जांपल ले लें हाइड्रोजन और आक्सीजन का तो हाइड्रोजन और आक्सीजन का तो हाइड्रोजन और आक्सीजन मिल करके दो कंपाउंड बनाते हैं कि आए हए यहां पर आप देखे हाई धूर का मास और अक्सिज理 का मास है हाइडिरोजेन का तो अ日本 होगेगा टूंजल समय है है इसमें 32 ग्राम तो अब यहां पर देखें जो fix fix mass वाला है वो hydrogen है और difference masses वाला कौन सा है oxygen है अब इनका देखो इन दोनों में ratio क्या है यहां पर दोनों oxygen दो compound में जो oxygen का ratio है वो है 16 is to 32 are you can say 1 is to 2 fix mass hydrogen के साथ जो hot oxygen के different masses combined हुए है वो एक simple ratio में है ठीके बात समझ में आ रही है कि यहां पर यह जो laugh multiple proportion कह रहा है वो यही कहता है कि एक element का mass fix है और दूसरे का क्या है उसके multiple में है जैसे 16, 16 तूजा 32 तीसरा बनता अगर तो 48 रहता इस तरह से यह क्या है कि एक fix का यह multiply करते जाए और इस तरह से उसका ratio मिलेगा तो यह एक simple ratio में है बच्चों दूसरे example से हम इसको समझते हैं अब हम लेते हैं example नाइट्रोजन और अक्सीजन का ठीकर नाइट्रोजन अक्सीजन के साथ मिल करके फाइब पर्मनेंट कंपाउंड का फार्मेशन करते हैं यानि नाइट्रोजन और अक्सीजन कंबाइड विद इच अदर आ छा मकेशन कें विद और विद्रोजन कि अधिए विद्रोजनेटरigon SAT N2O3 and N2O5 Pfff पर दो पर एक जो कहा अब इसमें आप देखें जैसा कि हम जानते हैं कि नाइट्रूजन का एटोमिक मास है 14 और आक्सीजन का होता है 16 तो यहां आप देखें नाइट्रूजन का और इधर आप ले ले आक्सीजन का इसमें नाइट्रूजन एंट्व तो यह हो जाएगा 14 तुजा 28 और आक्सीजन 16 यहां पर नाइट्रूजन 14 और आक्सीजन 32 यह नाइट्रूजन 14 और आक्सीजन 16 15 यह नाइट्रूजन 28 और आक्सीजन 16 तरीजा 48 यह नाइट्रूजन 28 और आक्सीजन 16,5 जा 80 अब हमको क्या करना है कि नाइट्रूजन का एक फिक्स मास लेना है तो इसको हम ऐसा ले लें यह सब सेम हो जाएगा तो सेम करने के लिए हम यहां फिर से ले लें नाइट्रूजन का और इधर आक्सीजन का तो यह 28 है इसको भी हम 14 कर दें तो 28 को 14 करेंगे तो से इसको डिवाइड किया तो से इसको भी डिवाइड कर दें तो तो हियर इट इस 14 यह हो जाएगा 8 यहां पर अब इसमें इस वाले को यहां ले ले इसको यहां ले ले तो ठीक हो जाएगा हमारा यह सिक्स्टीन और इसको कर दें थर्टी टू एक सिम्लेटी क्रियेट करने की मैंने इसा किया है तो अब यहां 14 इसके साथ हो जाएगा 16 14, 14, 32, 14 इसको भी हाफ करें तो इसको हाफ करेंगे तो इसका आएगा 24 और इस तरह से इसका हाफ करेंगे तो आएगा 14 और इसका आजाएगा 40 ठीक है अब क्या करें इन सबका अगर हमें एक रेशियो निकाले तो इन में रेशियो तो यह होगा 1, 2, 4, 3, 5 आए तो इनका रेशियो आएगा 1, 2, 2, 3, 4, 5 तो अब यहां देख सकते हैं कि नाइट्रोजन वो एलिमेंट है जिसका रेशियो जिसका फिक्स मास है और अक्सिजन का डिफरेंट मासेश इसके साथ कमबाइन हो रहा है और आक्सिजन के जो डिफरेंट मासेश है वो वो 1, 2 two is to three is to four is to five के ratio में हैं इस तरह से आप carbon dioxide और carbon monoxide का भी ले सकते हैं example और उसमें भी आपको क्या होगा कि जो compound जो element different masses में है उसके different masses का एक simple ratio होगा तो यहां पर आप देखें फिर से समझें लाफ multiple proportion क्या कहता है कि अगर दो element आपस में मिल करके दो या उससे ज्यादा compound बनाते हैं तो उसमें जो different masses यानि एक element के different masses दूसरे element के fix mass से combine होता है तो जो different masses हैं उनका simple ratio होता है वो एक simple ratio में combine होता है तो यह है बच्चों ला आफ multiple proportion अब इसके बाद एक law है जो आपके NCRT में नहीं दिया है कि लेकिन उसकी बारी इसी के बाद आती है NCRT में इसलिए नहीं दिया गया है क्योंकि वो multiple proportion के थोड़ा similar है लेकिन काफी अंतर भी है उसमें जिसको कहा जाता है ला आफ रेसी प्रोकल प्रपोर्शन ठीक है वो ला है ला आफ रेसी प्रोकल प्रपोर्शन तो इसको हम है स्ट्रैक मान लेते हैं ठीक है यह अलग से मैं आपको ला बता रहा हूं जो कि यह एंसे आटी बुक में नहीं है लेकिन फिर भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए उस ला को भी बताना जरूरी है आप जान लें तो यह है ला आफ रेसी प्रोकल प्रपोर्शन ला आफ रेसी प्रोकल प्रपोर्शन इसमें क्या है कि ला आफ रेसी प्रोकल प्रपोर्शन और ला आफ मल्टिपल प्रपोर्शन में आप डिफ्रेंसियेट कैसे करेंगे एक्जाम में पूछता है कुछ एक्जामपल दे देता है और पूछ लेता है बताओ यह जो कंपॉ सीड करने का कि ला- आप मृटिपिल प्रपोर्शन में दो EVERY में और ला आप मृटिपाल प्रपोर्पोर्चन होगा उसमें तीन अलेमंट होगे और तीन अलेमंट का वो ट्रेयंकिल बना कर पूछता है इसमें कि अगर कर दोएलिमंट है कि सी तीसरे element के साथ जहनि 2 element किसी 3 element के fix mass से मिल करके different compound बनाते है और वो आपस में भी मिल करके compound बनाते है तो जो आपस में मिल करके compound बनाएंगे उसमें masses का जो ratio होगा इनके साथ जो बनाएंगे उसमें एक आपको simple ratio मिलेगा करते क्या है इस पर दो कंपाउंड इसको एक्जांपन से आप समझ ले तभी इसका डेपीस को आप डिफाइन कर सकते हैं कि इसमें आप एक्जांपन ले सकते हैं जैसे कार्बन का आप ले ले लिए और एक है सल्फर कार्बन और सल्फर आक्सीजन के साथ मिल करके कि कार्बन डायक्साइड यह बना रहा है और यह इसके साथ सल्फर डायक्साइड बना रहा है तीन एलिमेंट हो गए कार्बन है सल्फर है और आक्सीजन है तो पहली जो कंडिशन है कि इफ टू एलिमेंट्स कंबाइन विट थर्ड एलिमेंट ठेक है विट इस फिक्स रेशियो या फिक्स मास तो यहां पर क्या है आप देखें कि इसमें कार्बन कितना है ओल्व एक उर्ट सीजन कितना थिए ठेक हैं यहां पर इंस दोनों का रेशियो क्या है प्सक्र नग्लेंटी थर्टी लिमें तो इस तरह से आप देखें जो फिक्स मासे रेशियो ग्वाल यहां सेके साथ यह कि वर बहुत है और उस समूंHHH भी जुड़ रहा हैं तो इस तरह से इन दोनों का जे रेशियों हुआ वह हो गया 12 is to 32 या इसको आप 4 से डिवाइड कर दें तो बजाएगा 3 is to heat यानि यह दो एलिमेंट कार्बन और सलफर इनों ने आक्सीजन के fix मास के साथ कंबाइन किया अगर कंपाउंड बनाए और उन दोनों कंपाउंड में अगर कार्बन और सलफर का रेशियों देखा जाएं कंप्रियर करके हम आप सीजन से तो यह क्या है कि आप सीजन का इसमें 32 इसमें उस तरह देखा जाए तो कार्बन और सल्फर का जो रिशियो है वह 12 इस्टू 32 जिसको हम कह सकते हैं 3 इस्टू 8 के रिशियो में है अब देखें जब ये दोनों एक साथ मिल करके कमपाउंट बना रहे हैं तो क्या हो रहा है है CS2 जान से देखी का उच्चों यहां पर कार्बन है 12 और सल्फर है 32 इनका क्या रिशियो है 32 दो सर्फर हो गए यानि 64 जहां पर इनका क्या रिशियो है अगर हम 4 से डिवाइड करते हैं तो यह होगा 3 और यह हो जाएगा 4 बन जा 4 और 4 6 यानि 3 इस्टू 16 आया आप देखें यहां पर कह रहा है यह वाला और यह वाला इन रेशियों का वाप क्या होगा कि एक होल नंबर आएगा कीसे कर दे इसको तो यह हो जाएगा 3 अपान 8 और इसको कर दे 3 अपान 16 काटे एगा और एडव कर देखें यह 6 यह चला जाएगा ओपर क्या आगया element एक तीसरे के fix proportion के साथ reaction करेंगे compound बनाएंगे अब उन में उन दोनों element का जो ratio होगा वो क्या होगा कि अब वो दोनों element जब आपस में combine हो करके compound बनाएंगे उसमें जो ratio होगा इन दोनों का जो ratio यह होगा वो एक whole number होगा या यू कहलें कि इन दोनों में simple ratio आएगा तो वह आया to तो इस तरह से इस example से आप इसको समझ सकते हैं आप और एक्जामपल ले सकते हैं carbon oxygen और hydrogen का भी ले सकते हैं ठीक है carbon hydrogen और oxygen का भी आप ले सकते हैं तो इस तरह से बहुत सारे एक्जामपल हैं जिनको ले करके आप इन नियम को समझ सकते हैं यह रूल NCRT बुक में नहीं है लेकिन फिर भी आप यहां इसको समझ लें क्योंकि इससे कोशन पूछे जाते हैं इसलिए मैंने इसको बताया है आप इसके बाद कि नाओ कि फोर्थ ला कि जो फोर्थ ला है वह यहां पर गैसेस के बारे में हैं जिसको कहा गया है गेलू सैक्स ला गैलू सैक्स ला यह किसके बारे में है यह गैसेस के बारे में है ठीक है गैलू सैक्स ला कहता है है कि अग shift दो गैसिश या दो से ज्यादा गैसिश कंभाईन होकर के गैसेस प्रडुक्त देते हैं या गैसेस प्रोडुक्त नहीं भी देते हैं तो यहां के और रियक्टेंट में बात आजाएगी तो इसमें है कि when gases combine are produced in a chemical reaction they do so in a simple ratio by volume तो क्या है कि if gases combine if there's this combine or produced in a a chemical reaction they do so in a simple ratio in one a अगर gases combine होती है या produce होती है किसी chemical reaction में तो उनके volume के बीच एक simple ratio होता है बसरते temperature और pressure constant होना चाहिए जैसे है अगर हम ले लें कि hydrogen gas है और यह chlorine gas के साथ combine होती है और बनाता है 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 hydrogen chloride gas है तो क्या होता है कि इसका अगर एक वालूम इसका वन वालूम और इसका टू वालूम बनीड़ा हुआ है ठीक है दूसरा एक्जामपल हम इसमें कह सकते हैं कि अगर मालेजे कि यह हम 100 ml ले लें यह भी 100 ml होगा और यह 200 ml अब इसमें क्या है कोशन करसकते हैं कि मालेज़े कि हम लेते हैं कि मिथेन को हम मिथेन का कमश्ण कराते हैं ठीक है तो पहले को इसको की बास्मझ सबहिये, इस ग्यासिस कंबाईद ने अगर गैस सब्पह्जिकार होती है या monitoring में कि बनती है किसी सब्धिक इसकाए परपॉर्शन होता है इनके मीξë प्रपॉर्शन होता है अब इस ऐ windows का Bem में जो है रीश्यो होगा अब इसके लिए एक इसको हम सॉल्व कर सकते हैं इस एक कोशन साव करते हैं इसमें कोशन बार लो हम ले ले 200 ml इसमें आग करते हैं आन कंबस्शन आन कंबस्शन 200 ml मेथेन प्रोड्यूस वाटर एंड कार्वर डियाकसाइड टेकर फाइंड दा कि अमाउंट आफ आक्सीजन रिक्वाइट क्या करना है यहाँ पर कोश्शन समझ लें कि ट्यूकौंडन मेथेन कोrock कंपलीट्ली कंबस्श करावर जा रहा रहा है इस ग्व 빠शन आयूंड मेथेन का कंबश्शन हो रहा है और जल्यूंडन कांबस्शन कराने के लिए ठीकeding कॉणडन अगर मेथेन का कंबशन होगा तो कितने आकसीजन की ज़रुत पड़ेगी सबसे पहले हम क्या करें सबसे पहले इसका हम एक बैलेंस गेमिकल एक्वेशन लिखना होगा और अगर केमिकल एक्वेशन को बैलेंस करना ना जानते हों बच्चो तो आप और उसमें वीडियो दिया हुआ है जिसमें आप केमिकल रियक्शन को बैलेंस करना बड़े आराम से सीख सकते हैं ठीक है तो उसको जरूर देख ले और आपको समझ में आ जाएगा अब देखें जब मिथेन का कंबस्षन होगा तो कंबस्षन क्या होता है कंबस्षन के मतलब क था संदिया कि मिथेन एके मद्षन के साथ फिर्द्ग बनाएगा इसी कंबस्षन कहते हैं या इसको अपस्षन जिक और के सकते हैं तो उपस्षन कई ओक करनेंगे तो आप आप देखें तो मीठेल आक्सिजन से रियक्शन किया और इसको जड़ा हम बैलेंस कर लें यहां देखो आशा बैलेंस करते क्यों है फिर वही दो फस्त नियम अभी हम बताए ना लाफ कंजरुवेशन आप मास यहां डॉल्टन से टामिक थे दोनों में कहा गया है कि एक्टम को ना हम बना सकते हैं ना ही मिटा सकते हैं तो ना बनेगा ना मिटेगा अब यहां इसको क्या करना होगा तो इसके लिए वन कारर्वं कर्बान के जरूरत हमको नहीं पड़ेगी जरूरत किसकी पड़ेगी हाइड्रोजन और आक्शेजन करना है क्योंकि यहां हाइड यहां तो रसला है अद dai चारजोटे चाहां हो नो यहां यहां पर यह कर सब्सक्राइब करें इसके क्लू मालेक्यों ले लें कि और इधर वाच्र भी ख्लो最 !! बनेगा अब यहां पर हम इस रियक्शन को का यूज़ करके और यह क्लू हमारे पास है कि टू हंडडर एमल मीधिन कंबस हुई है तो हम ना सिर्फ आक्सीजन का वालूम निकाल सकते हैं बलकि कारुण एक्साइड का भी निकाल सकते हैं वाटर करने निकाल पाएंगे क्योंकि की मालों यह लिक्विट फार्म है तो इसका लिकविट फार्म के लिए गेलोशाक्ट ला कुछ कहता नहीं है तो लिक्विट वाले को छोड़ देते हैं हम सिर्फ पहुछ जाते हैं गैसे वालूम जो है उनकाल सकते हैं कि देखें तो गेलुसेक्ट लाइए कहता है कि मेथेन वन वालूम रियक्ट करेगा आक्सीजन के टू वालूम से यानि इसको अगर हम वन एमेल लेंगे तो हमको टू एमेल आक्सीजन चाहिए यानि एक लीटर अगर मेथेन हम लें तो एक लीटर वन लीटर मेथेन के कंबस्चन के लिए हमको टू लीटर आक्सीजन चाहिए कारबन डायक्साइड कितना बनेगा वन वालूम यानि एक लीटर कारबन डायक्साइड बनेगा वाटर छोड़ दो अब क्या करना है हमको यह जानगे कि अगर वन एमेल वन वालूम यानि वन एमेल अगर हम मीथेन लेते हैं तो टू एमेल आक्सिजन की जरूरत पड़ती है और वन एमेल कार्बन डियक्साइड बनेगा according to question 200 ml methane has been taken so 200 ml methane ticket combined with 400 any just double of the methane 400 ml of oxygen and 200 ml carbon dioxide will produce so in this way we can find out the volume of oxygen as well as carbon dioxide in with the help of this reaction and galusac log ठीक है दोनों का हम यूज करके यहां बता सकते हैं तो अब इस reaction का answer क्या हो गया 400 ml oxygen will be required for the complete combustion of 200 ml methane and also you can say 200 ml carbon dioxide will produce ठीक तो इस तरह से गेलुशायक लाको हम यूज करके दोनों बता सकते हैं ठीक है बच्चों जो नहीं समझ में आएगा आप पूछ सकते हैं ठीक है उसका answer भी हम देने का पूरा प्रयास करेंगे ठीक है बच्चों नेक्स्ट अब लास्ट लाओ है जिसको कहा गया है अब एक गड्रो लाओ अब देखो आयो गड्रो ने क्या कहा यह कुछ गैसेस के वालूम के बारे में कहा है ठीक है गैसेस के वालूम में इन्होंने कहा इक्वल वालूम आफ गैसेस अग्ड़ सेम तेम्परेचर एंप्रेचर एंप्रेशर कंटें इक्वल नंबर आफ मालिक्योंस ठीक है इन्होंने क्या का इक्वल वालूम आफ गैसस एक चंस्तें तेम्परेचर एंप्रेचर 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 कि कंटेंट कि सेम नंबर आफ मालिक्यूल्स अब देखें यहां पर क्या कह रहें इक्वल वालूम आफ गैसस कि अगर हम डिफरेंट गैसस के इक्वल वालूम ले ले जैसे माले आपने आक्सीजन क्लोरीन हाइड्रोजन मीथेन इन सब गैसों का इक्वल वालूम आपने ले लिए माले सब का 200 मल ले लिए यहां पर आपने 200 मल का बरतन लिया आप लिए ट्वाल का धिसमें अक्सीजन गैस लिया आपने 200 ml 200 ml इसमें आपने carbon dioxide ले लिया 200 ml इसमें आपने chlorine gas ले लिया 200 ml इसमें आपने hydrogen ले लिया और यहां पर आपने 200 ml मालों यू आप टेकन मितिन गैसे तो इस वे यहां पर क्या है कि जो फीजिकल कंडिशन्स है वो रिमें अंचेंज आपको रखना है यानि क्या है यहां पर constant temperature and pressure इनका सबका pressure और temperature सेम है constant है इसमें अगर इसमें प्रेशर जितना आप लगाए है वही इतने वही इसमें वही इसमें वही इसमें टेपरेचर भी सबका सेम होना चाहिए तो एवे गड्रों ने क्या कहा कि मान लीजे oxygen के X molecules है इसमें तो इसके भी X molecules होंगे इसके भी X molecules होंगे इसके भी X होंगे इसके भी X molecules होंगे जैनी सभी gases के same number of molecules होंगे अगर इसमें वन लैक है तो इसमें भी वन लैक molecule इसमें भी 1 lakh molecule इसमें भी वन लैक मालेकिल इसमें भी वन मालेकूल यह यहांपर क्या है कि कौन से गैस है यह आपको ध्यान नहीं देना है बस वालूम अगर चाहिए जो भी गाश हो वालूम सबका सेम है ठीकर और treatment प्रेचर और प्रेशर कांस्टेंट है तो नंबर आफ मालेक्यूल सम में कांस्टेंट होंगे यानि स्टेम होंगे ठीक है अब जैसे माल लीजे कोशन यह कह रहा है कि 200 ml में एक्स वालूम है तो अगर हम 400 ml ले ले तो 2x molecules हो जाएगा अगर हम 10 टाइमस ले ले तो नंबर आफ मालेक्यूल समय तो इस तरह से अगर ड्रों ने गैसेस के लिए यह फार्मूला दिया कि अगर डिफरेंट गैसेस के हम से एक्वर वालूम ले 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 तो उनमें नंबर आफ मालेक्यूल भी से होते हैं तो बच्चों आपने देखा कि यह जो फाइट इंपॉर्टेंट लॉज हैं केमिकल कंबिनेशन के लिए इनहीं के बे तो यह सारी लॉज आपके समझ में आ गए होंगे आपने हम पढ़ाते गए हैं आप साथ साथ अगर इसका नोट्स बनाते गए हैं तो बड़ी अच्छी बात है आपके पास एक नोट्स भी मिल गया और इससे रिलेटेट जो निमेरिकल्स हैं वो हम अगली बार आपको बता ही हैं और बता देंगे और वह एक्जांपल आपको बता देंगे ठीक है और नेक्स्ट वीडियो में कुछ निमेरिकल्स होंगे और इसके साथ साथ आपको हम मौल कांसेट्स भी बताएंगे कि अखिर मौल कांसेट्स क्या होता है तो बच्चों यह सब आपने देखा समझा और इसी तरह से आप देखते रहिए और हमारा चैनल आप जानते ही है उसको आप सब्सक्राइब कर लीजे जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो हमारे पसंद आए समझ में आए तो आप लाइक करिए और कमेंट करके हमको बताए कि हमारे वीडियो कैसे है कोई कंफिजन है उसको भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं तो बच्चों तैंक यू फार वाचिंग और हम जल्द ही फिर मिलेंगे